नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं अब तक की Bihar की बड़ी खबरों को। विधानसभा का Monsoon सत्र चार दिन के बजाय करवाया जाएगा एक ही दिन में। विधानसभा का चार दिवसीय Monsoon सत्र की अवधि को घटा दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार तीन से छह अगस्त तक प्रस्तावित होने वाले विधानसभा सत्र को घटाकर एक दिन के लिए कर दिया गया है। बीते दिन हुई सर्वदलीय बैठक में Covid-19 को देखते हुए इसे एक दिन का ही करने पर सहमति जताई गई है। Bihar विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार चौधरी की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि अब केवल तीन अगस्त को ही विधानसभा की बैठक होगी। एक ही दिन में सभी जरूरी काम को निपटा लिए जाएंगे। पहले सत्र में राज्य की एक विधेयक पास किया जाएगा, साथ ही राजकीय कार्य निपटाया जाएगा, जिसमें प्रथम अनुपूरक व्यय विवरणी भी शामिल है, जबकि विपक्ष की मांग को और दूसरे सत्र में राज्य में Covid-19 और बाढ़ की समस्या पर विशेष विचार विमर्श आयोजित करने पर सहमति बनाई गई है। बीते 24 घंटे में भारत में एक बार फिर दर्ज किए गए रिकॉर्ड तोड़ मामले। बीते 24 घंटे में एक बार फिर से रिकॉर्ड तोड़ मामले दर्ज किए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार 24 घंटे में Covid-19 से अब तक सबसे ज्यादा सत्तावन हजार एक सौ सत्रह मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद प्रभावितों की कुल संख्या बढ़कर सत्रह लाख के करीब पहुंच गई है। साथ ही बीते 24 घंटे में Covid-19 से जान गंवाने वालों की संख्या छत्तीस हजार के पार पहुंच गई है। वहीं दूसरी तरफ देश में सबसे ज्यादा प्रभावित राज्यों की बात की जाए तो महाराष्ट्र में हालत बहुत ज्यादा खराब है। प्रभावितों की संख्या महाराष्ट्र में अब चार लाख बाईस हजार के पार हो गई है। वहीं दूसरा सबसे प्रभावित राज्य तमिलनाडु है, जहां पर चौबीस घंटे में पांच हजार आठ सौ इक्यासी नए मामलों की पुष्टि की गई है। इसके साथ ही राज्य में प्रभावितों की संख्या दो लाख पैंतालीस हजार एक सौ चौदह पर पहुंच गई है। Secondary और प्लस टू शिक्षकों की नियुक्ति का शेड्यूल हुआ जारी। 16 अगस्त तक Bihar में बेकाबू हो चुके Covid-19 को देखते हुए एक बार फिर से लॉकडाउन का आह्वान कर दिया गया है। इसी के साथ ही Bihar में secondary और प्लस टू टीचर की बहाली की प्रक्रिया भी शुरू करवा दी गई है। शिक्षा विभाग ने इसको ध्यान में रखते हुए शिक्षकों की नियुक्ति और उनको नियुक्ति पत्र देने का शेड्यूल जारी कर दिया है। शिक्षा विभाग की तरफ से जारी किए गए शेड्यूल के अनुसार लगभग तीस हजार secondary और प्लस टू टीचर्स की नियुक्ति का शेड्यूल जारी हो चुका है। पच्चीस और छब्बीस अगस्त को नगर नियोजन इकाई के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षा के पदों के चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। शिक्षा विभाग की माने तो जिला परिषद नियोजन इकाई के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षक पदों के लिए चयनित अभ्यर्थियों को सत्ताईस और अट्ठाईस अगस्त को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। इस संबंध में शिक्षा विभाग की तरफ से शेड्यूल जारी कर दिया गया है। Raj Bhavan की आधा दर्जन स्टाफ आए Covid-19 की चपेट में। राजधानी पटना में लगातार Covid-19 के मामलों में बढ़ोतरी देखी जा रही है। बीते दिन पटना में कुल मिलाकर पांच सौ बत्तीस नए मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसमें से कई हाई प्रोफाइल जोन के संक्रमित का आकलन किया गया था। Raj Bhavan के भी स्टाफ Covid-19 संक्रमित पाए गए हैं, जबकि हाईकोर्ट परिसर में दो जगह पर कराए गए Covid-19 जांच में 18 मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद लगातार संक्रमितों की संख्या बढ़ती जा रही है। Raj Bhavan के आधा दर्जन स्टाफ संक्रमित पाए गए हैं। सिर्फ Raj Bhavan ही नहीं बल्कि पटना के कई इलाकों में Covid-19 बड़ी तेजी से अपने पैर पसार रहा है। मौसम विभाग राजधानी पटना समेत कई जिलों में भारी बारिश की जताई संभावना। Bihar के उत्तर पश्चिमी इलाके में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग की तरफ से जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार मानसून की अक्षीय रेखा गया से होकर गुजर रही है, जिसकी वजह से सामान्य तौर पर समूचे Bihar में सामान्य से मध्यम बारिश होने के आसार बनते देखे जा रहे हैं। प्रदेश के कई हिस्सों में आकाशीय बिजली गिरने की संभावना भी जताई गई है। वहीं मौसम विभाग ने पहले के आंकड़ों को जारी करते हुए बताया है कि जुलाई तक सामान्य से पैंतालीस फीसदी अधिक बारिश हुई है। वहीं अभी तक सात सौ उनचास मिलीलीटर से ज्यादा बारिश दर्ज की गई है। यह सामान्य बारिश से पाँच सौ सत्रह से बयालीस फीसदी भी ज्यादा है। वहीं राजधानी पटना में सामान्य से चौसठ फीसदी अधिक बारिश दर्ज की गई है। वहीं दूसरी तरफ लगातार हो रही बारिश के कारण कई जिले बाढ़ से बुरी तरीके से प्रभावित हैं। Bihar सरकार की तरफ से Covid-19 संबंधित सभी जानकारी के लिए लॉन्च किया गया Sanjeevan Mobile App. Bihar में बेकाबू हो चुके Covid-19 के बढ़ते असर को देखते हुए Bihar सरकार की तरफ से Sanjeevan Mobile App को लॉन्च किया गया है। इस मोबाइल ऐप की मदद से Covid-19 संबंधित सभी जानकारी आसानी से हासिल हो सकती है। मिली जानकारी के अनुसार इस ऐप की मदद से Covid-19 से बचाव के उपाय, जो आप उपचार स्वास्थ्य संस्थानों की सूची एवं अन्य महत्वपूर्ण जानकारी आसानी से मिल सकेगी। इतना ही नहीं, आप सीधे तौर पर स्वास्थ्य विभाग से जुड़ा हुआ है यह ऐप। इसके लिए बस सभी लोगों को स्वास्थ्य विभाग की आधिकारिक website state health society Bihar dot O R G पर जाना होगा, जहां होम पेज पर आपको संजीवन ऐप पर क्लिक करके आपके मोबाइल पर यह ऐप इंस्टॉल हो जाएगा, जिसके साथ ही आप प्ले स्टोर के माध्यम से भी संजीवन ऐप को सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। Sushant Singh Rajput के मामले की छानबीन में उतरी Bihar Police का लोगों ने किया हौसला अफजाई। Sushant Singh Rajput के मामले को लेकर Bihar Police पूरी सतर्कता के साथ अपना काम कर रही है। वहीं बीते दिन ट्विटर पर Bihar Police को लेकर ट्रेंड करती रही। मिली जानकारी के अनुसार ट्विटर पर टॉप ट्रेंड में thank you Bihar police देखने को मिल रहा था, क्योंकि Bihar Police लगातार Sushant Singh Rajput के मामले की छानबीन कर रही है, जिसके बाद कई पहलू भी खुलकर सामने आए हैं। बैंक अकाउंट से लेकर मोबाइल नंबर की जांच लगातार Bihar Police कर रही है। वहीं Bihar Police मुंबई पुलिस की सहायता के बिना ही कर रही है, क्योंकि मुंबई पुलिस Bihar Police की किसी भी तरह की सहायता मुहैया नहीं करवा रही है, जिसको देख करके हर एक बिहारी Bihar Police पर फिलहाल गर्व महसूस कर रहा है। और यही कारण है कि बीते दिन प्यार और भरोसे ने खूब सारा ट्वीट Bihar Police के लिए बटोरा था। Bihar Police को शाबाशी देने वालों की कतार लंबी चौड़ी देखने को मिली। शाम छह बजे तक hashtag thank you Bihar police Twitter पर ट्रेंड कर रहा था। Bihar में मास्क नहीं पहनने वालों से अब तक वसूले गए 28 लाख रुपए। Bihar में Covid-19 का मामला बेकाबू हो चुका है, वहीं फिर भी लोग सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। सरकार की तरफ से बार बार मास्क लगाने की नसीहत देने के बावजूद कई लोग ऐसे हैं जो सरकार की बातों का पालन करना जरूरी नहीं समझ रहे। पिछले पंद्रह दिनों में लगभग सत्रह हजार ऐसे लोगों को पकड़ा गया है जो बगैर मास्क के ही घूम रहे थे। ऐसे लोगों पर अधिकारियों की टीम ने अट्ठाईस लाख छत्तीस हजार का जुर्माना भी लगाया है। मिली जानकारी के अनुसार पंद्रह दिनों से राज्य में लॉकडाउन के दौरान जिला प्रशासन ने लोगों की आने जाने की छूट दे रखी थी, लेकिन लोगों की लापरवाही फिर भी देखी जा रही थी। जिलाधिकारी कुमार रवि ने आठ ऐसी टीम गठित की है जो सड़क पर चलने वाले लोगों से मास्क की चेकिंग कर रही है। Chirag Paswan ने एनडीए की एकजुटता की खोली पोल। Chirag Paswan का बगावती रवैया साफ साफ देखने को मिल रहा था। आए दिन Chirag Paswan मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की नीतियों पर सवाल उठाते नजर आते हैं। विधानसभा चुनाव की तैयारियों के बीच लोजपा प्रमुख Chirag Paswan और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बीच चल रही खटास अब खुलकर सामने आने लगी है। Chirag Paswan ने एक मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर बहुत सारे खुलासे किए हैं और यह साफ कह दिया है कि एनडीए में सब कुछ ठीक नहीं है। Chirag Paswan ने बातचीत के दौरान कहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से काफी लंबे वक्त से मुलाकात नहीं हो पाई है। चिराग ने बेबाक तरीके से कहा है कि मैंने कई दफा बात करने की कोशिश की, लेकिन मेरी बात नहीं हुई है। मैं नहीं मानता कि एनडीए में सब कुछ ठीक चल रहा है। गठबंधन में हर दल का अपना महत्व है। नमक के बिना दाल बेकार हो जाती है, इसलिए गठबंधन में तो सबकी अपनी अहमियत होती है। गांधी सेतु पश्चिम लेन पर बालू की गाड़ियों का नहीं होगा परिचालन। पथ निर्माण विभाग और जिला प्रशासन के नई गाइडलाइन में गांधी सेतु के पश्चिमी लेन पर बालू की गाड़ियों की आवाजाही पर रोक लगा दी गई है, जबकि अन्य प्रकार के सभी वाहनों की आवाजाही पर किसी तरह का प्रतिबंध नहीं लगाए जाने का फैसला सुनाया गया है। ट्रैफिक एसपी अमरकेश डी ने बताया है कि प्रशासन की तरफ से बालू की गाड़ियों के परिचालन संबंधी आदेश मिलने पर ट्रैफिक पुलिस आदेश का अनुपालन सुनिश्चित कराएगी। नया आदेश मिलने तक पश्चिमी लेन से बालू की गाड़ियां किसी भी कीमत पर नहीं गुजर सकेंगी। इसके लिए ट्रैफिक डीएसपी को कड़े दिशा निर्देश दे दिए गए हैं। वहीं ट्रैफिक डीएसपी ने बताया है कि गांधी सेतु के पश्चिमी लेन पर कहीं भी यातायात में परेशानी उत्पन्न न हो और बालू की गाड़ियों और कहीं से ना गुजर सके, इस पर पूरी तरह से नजर रखी जा रही है। Bihar में बाढ़ की चपेट में आए छियालीस लाख लोग। Bihar में बाढ़ ने सबकी परेशानी बढ़ा रखी है। एक सप्ताह में चौंतीस लाख से ज्यादा लोग बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। चौदह जिलों के एक सदस्य प्रखंड की एक हजार बारह पंचायतों में बाढ़ ने अपने पैर पसार लिए हैं। एक सप्ताह पहले बारह लाख लोग बाढ़ की चपेट में थे, वहीं अब छियालीस लाख लोग बाढ़ की चपेट में आ चुके हैं। वहीं नेपाल में कई नदियों के जलग्रहण क्षेत्रों में लगातार हो रही बारिश ने उनके जल स्तर में अगले बहत्तर घंटों में वृद्धि होने की संभावना जताई गई है, जिसकी वजह से एक बार फिर से आसपास के इलाकों में बाढ़ की परेशानी और ज्यादा उत्पन्न होने की संभावना जताई जा रही है। वहीं बाढ़ की वजह से कई लोगों की जान भी जा चुकी है। गोपालगंज जिले में बारह घंटे के अंदर आठ लोगों की जान जा चुकी है। हालांकि सरकार अपनी तरफ से बाढ़ प्रभावितों को राहत देने की कोशिश कर रही है। अब पदाधिकारी वोटर लिस्ट में खुद का नाम नहीं कर पाएंगे अलग। इस साल Bihar में विधानसभा चुनाव होने हैं। वहीं चुनाव आयोग ने तैयारियां शुरू करवा दी हैं। चुनाव आयोग ने साफ तौर पर कहा है कि चुनावी वर्ष में कोई भी निर्वाचन निबंधन पदाधिकारी सुओ मोटो वोटर लिस्ट में किसी वोटर का नाम नहीं हटा सकेगा। नाम हटाने का काम तभी करवाया जाएगा जब कोई आवेदन फॉर्म छह या चार से निवेदन करता हो। चुनाव आयोग ने बीते दिन वोटर लिस्ट के मुद्दे पर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी श्रीनिवास, सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारी, रिटर्निंग ऑफिसर पदाधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान अधिकारियों को वोट से संबंधित प्रशिक्षण भी दिया गया है। अधिकारियों को यह बताया गया है कि वोटर लिस्ट की छपाई कैसे होगी, उसे चुनाव में उतरने वाले अभ्यर्थियों को कैसे दिया जाएगा। Bihar Police को मुंबई में डॉक्टरों ने रिपोर्ट देने से किया इनकार। बॉलीवुड अभिनेता Sushant Singh Rajput के मामले में Bihar Police लगातार छानबीन कर रही है। वहीं मुंबई पुलिस का समर्थन नहीं मिलने से Bihar Police लगातार तफ्तीश को आगे बढ़ाने में अकेले ही जुटी है। वहीं अब पटना पुलिस को डॉक्टर ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट देने से इनकार कर दिया है। सुशांत का हॉस्पिटल में पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर के पास भी एसआईटी पहुंची थी, लेकिन डॉक्टर ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट से संबंधित कुछ भी बताने से इनकार कर दिया है। डॉक्टर का कहना है कि पहले ही उन्होंने मुंबई पुलिस को सुशांत की पोस्टमार्टम रिपोर्ट दे दी है। अगर वो चाहे तो मुंबई पुलिस से पोस्टमार्टम रिपोर्ट ले सकती है। हालांकि मुंबई पुलिस की तरफ से उत्पन्न की जा रही परेशानी को ध्यान में रखकर ही माना जा रहा है कि मुंबई पुलिस के इशारे पर ही सब कुछ हो रहा है। मुंबई पुलिस नहीं चाहती है कि यह सारे कागजात पटना पुलिस के हाथ लगे और जांच किसी तरीके से आगे बढ़े।
राष्ट्रीय खेल पुरस्कार चयन पैनल में वीरेंद्र सहवाग और सरदार सिंह हुए शामिल। पूर्व भारतीय क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग और हॉकी कप्तान सरदार सिंह को राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के लिए चयन पैनल में शामिल किया गया है। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार उनतीस अगस्त को खेल दिवस के दिन दिए जाते हैं, लेकिन Covid-19 के कारण इस बार पुरस्कार समारोह में देरी होने की उम्मीद जताई जा रही है। हालांकि इस मामले में अभी कोई अंतिम फैसला नहीं लिया गया है। केंद्रीय खेल मंत्रालय ने बारह सदस्यीय चयन पैनल के शुक्रवार को घोषणा कर दी है, जो देश के सर्वोच्च खेल सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न, अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार और ध्यानचंद पुरस्कार के लिए खिलाड़ियों का चयन करेंगे, जिसके परिणाम स्वरूप चयन समिति में सहवाग के अलावा Monalisa Barua, Deepa Malik, boxing champion Venkateswaran Devarajan, sports commentator Manish Batavia और खेल पत्रकार आलोक सिन्हा और नीरू भाटिया को शामिल किया गया है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Sushant Singh Rajput के मामले में Bihar सरकार को सीबीआई जांच की पहल करनी चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की अब तक की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।